नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के युवाओं को मिलेगी बड़ी खुशखबरी, Cm Hemant लेंगे बड़ा फैसला। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन युवाओं को बड़ी खुशखबरी देने वाले हैं। सीएम की अगुवाई वाली राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक में इस बार Jharkhand में निजी क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण देने को लेकर नियमावली को स्वीकृति प्रदान की जा सकती है। बता दें, Jharkhand कैबिनेट की बैठक शुक्रवार को Jharkhand मंत्रालय भवन में होगी और इसे लेकर मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने सभी संबंधित विभागों को सूचित कर दिया है। इस बैठक को लेकर सभी विभागों की तैयारियां पहले से ही चल रही है। कैबिनेट बैठक में प्रमुख तौर पर विधानसभा के मानसून सत्र को लेकर तिथि निर्धारण पर मुहर लग सकती है। सूत्रों के अनुसार कैबिनेट की बैठक को लेकर राज्य में स्थानीय युवाओं को निजी क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण सुनिश्चित करने के लिए नियमावली तैयार कर ली गई है। नियमावली को स्वीकृति मिलने के बाद राज्य में चालीस हजार रुपये तक की नौकरियों पर स्थानीय लोगों का दावा होगा। Jharkhand में बुधवार को कई जगहों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हुई। बंगाल की खाड़ी में पिछले 9 जुलाई से लो प्रेशर सिस्टम बना हुआ है और आसपास में बरसने वाले बादल भी हैं। अभी Jharkhand की दक्षिण दिशा में उड़ीसा से होकर मानसून टर्फ गुजर रहा है। मौसम केंद्र के वैज्ञानिक एससी मंडल ने बताया है कि सिस्टम जैसे ही ऊपर उठकर उत्तर दिशा की ओर बढ़ेगा, Jharkhand में मानसून की गतिविधि तेजी से बढ़ेगी और अच्छी बारिश भी होगी। इसी के प्रभाव से 17 जुलाई को Jharkhand के दक्षिण पूर्वी और उत्तर पूर्वी भाग में पूर्वी एवं पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां, धनबाद, देवघर, गिरिडीह, dumka, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहिबगंज जिला में कुछ जगहों पर भारी बारिश होने की संभावना है। Jharkhand के सेविका सहायिका नौ दिन से हड़ताल पर, आंगनबाड़ी में लटका ताला। नौ दिन से आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका अनिश्चितकालीन हड़ताल पर हैं और आंगनबाड़ी केंद्र में ताला लटक गया है। बता दें, पूरे राज्य के छत्तीस हजार से ज़्यादा आंगनबाड़ी केंद्र में आने वाली बच्चों की पढ़ाई ठप है और उन्हें पोषण आहार तक नहीं मिल रहा। नौ सूत्री मांगों को लेकर Jharkhand प्रदेश आंगनबाड़ी वर्कर्स यूनियन के आह्वान पर अस्सी हजार आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका राजभवन के समीप धरने पर बैठी हैं। धरना की अध्यक्षता बुधवार को प्रदेश अध्यक्ष वीणा सिन्हा और संचालन प्रदेश संयोजक रामचंद्र पासवान ने किया है। वीणा सिन्हा ने कहा है कि हम लोगों ने सरकार बनाने में अपना समर्थन दिया, मुख्यमंत्री को चाहिए कि हम लोगों के साथ वार्ता कर हमारी समस्या का समाधान करे। Jharkhand के वाहन मालिकों का रोड टैक्स होगा माफ। कोविड के बढ़ते प्रभाव के दौरान जब वाहनों का परिचालन बंद कर दिया गया था, उस दौरान का रोड टैक्स को माफ करने से संबंधित आदेश अब जाकर जारी हो गया है। बता दें, पिछली कैबिनेट में इससे संबंधित निर्णय लिया गया था, लेकिन आचार संहिता लागू होने के कारण इसे सार्वजनिक नहीं किया गया।
अब जाकर परिवहन विभाग ने इससे संबंधित विज्ञापन जारी कर लोगों को जानकारी दी है और बताया है कि 15 जुलाई से 14 अगस्त तक रोड टैक्स माफ़ी और इस दौरान लगे जुर्माने की रकम माफ़ करने के लिए आवेदन किया जा सकता है। नियमानुसार परिवहन विभाग में किसी भी तरह के कर पर जुर्माना दो गुना लगता है। इस तरह से यह एक बड़ी राहत प्रदान की गई है। बता दें, यात्री बसों के संचालक, स्कूल बसों के संचालक आदि इसके लिए लगातार मांग भी कर रहे थे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निजी सहायक अशोक का निधन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निजी सहायक अशोक कुमार सिन्हा का बुधवार को रिम्स में इलाज के दौरान निधन हो गया। वह पिछले एक सप्ताह से ब्रेन स्ट्रोक से संबंधित बीमारी से ग्रसित थे। मुख्यमंत्री ने अपने निजी सहायक के असामयिक निधन पर गहरा दुख व्यक्त किया है। उन्होंने कहा है कि पीए सिन्हा का निधन उनके परिवार के लिए व्यक्तिगत और अपूरणीय क्षति है। लंबे समय से उनका साथ मिला। वह एक सुलझे हुए कुशल व्यक्तित्व के दक्ष कर्मी थे। उनके निधन से हम सभी लोग काफ़ी दुखी हैं। नगर निगम में मुफ्त में नहीं मिलेगी सफाई सुविधा, यूजर चार्ज लेने का निर्णय। घर के दरवाजे पर हर दिन सुबह आने वाले सफाई वाहन की सेवा अब मुफ्त में नहीं मिलेगी। नगर निगम ने यूजर चार्ज वसूली का काम निजी एजेंसी को सौंपने का निर्णय लिया है। निगम ने टेंडर निकाल दिया है। बता दें, उनतीस जुलाई तक टेंडर डालने की तिथि निर्धारित की गई है। रांची में निजी एजेंसी के पास यूजर चार्ज वसूली का जिम्मा है। धनबाद नगर निगम भी उसी तर्ज पर यहां की व्यवस्था लागू करने जा रहा है। यूजर चार्ज के दायरे में आने वाले भवनों का पहले डाटाबेस तैयार किया जाएगा। देवघर में वीआईपी व वीवीआईपी दर्शन पूर्ण रूप से बंद रहेगा। राजकीय श्रावणी मेला 2022 का उद्घाटन बुधवार को कांवरिया पथ के Jharkhand में प्रवेश द्वार दुम्मा में विधि पूर्वक किया गया। विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेला गुरुवार से शुरू हो रहा है। राज्य के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के मंत्री बादल पत्रलेख, भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने किया। राजकीय श्रावणी मेला का विधि विधान पूर्वक शुभारंभ करने के लिए ग्यारह वैदिक पुरोहितों द्वारा बाबा बैद्यनाथ की पूजा की गई। पूजा समाप्ति के उपरांत अतिथियों द्वारा दीप प्रज्वलित कर व सुल्तानगंज के गंगा घाट से कांवर लेकर आने वाले एक कंवरिया से फीता कटवा कर कार्यक्रम का शुभारंभ कराया गया। राष्ट्रपति चुनाव के लिए रांची पहुंचे बैलेट बॉक्स। राष्ट्रपति चुनाव में प्रयोग होने वाली भारत निर्वाचन आयोग की मतपेटियों और अन्य निर्वाचन सामग्री रांची पहुंच गई है। बुधवार को राज्य के प्राधिकृत पदाधिकारी नई दिल्ली से यह सामग्री लेकर विमान से शाम साढ़े सात बजे रांची पहुंचे।
कड़ी सुरक्षा व्यवस्था में निर्वाचन सामग्रियों को बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से ले जाकर Jharkhand विधानसभा परिसर में बनाए गए स्थित स्ट्रांग रूम में रख रखाव किया गया। निर्वाचन सामग्रियों को लेने के लिए विमान में विशेष व्यवस्था की गई थी, जिसके तहत राज्य के प्राधिकृत पदाधिकारियों के साथ साथ बैलेट बॉक्स के लिए विमान के भीतर मिस्टर बैलेट बॉक्स के नाम से विशेष रूप से सीट की बुकिंग कराई गई थी। देवघर में कांवरियों के लिए बने बड़े बड़े पंडाल, मिलेगी सुविधाएँ। दो साल तक कोरोना के कारण श्रावणी मेले का आयोजन नहीं होने के बाद इस बार श्रावणी मेला 2022 में भारी संख्या में श्रद्धालुओं के पहुँचने की संभावना है। भक्तों की भीड़ को नियंत्रित करने के लिए देवघर जिला प्रशासन तैयारी को अंतिम रूप दे रहा है। बता दें, मान सिंह क्यू कॉम्प्लेक्स के बाद से ही कांवरियों की कतार के लिए पंडाल बना दिया गया है। वहीं पंडित शिवराम झा चौक से हनुमान टिकरी मोड़ तक भी लंबा चौड़ा पंडाल पूरी तरह तैयार हो गया है। इस पंडाल में इस बार चार स्क्वायर बने गए हैं। इसके बाद हनुमान टिकरी मोड़ से तिवारी चौक होते आरके मिशन गेट तक कंवरिया रूट लाइन में अस्थायी शेड भी बना हुआ है। गढ़वा के रमकंडा में मध्याह्न भोजन खाने के बाद तीन छात्राएँ बेहोश। गढ़वा जिला अंतर्गत रमकंडा प्रखंड के राजकीय मध्य विद्यालय गोबरदाहा में पढ़ने वाली कक्षा तीन की छात्रा खुशबू कुमारी, माही कुमारी और कक्षा एक की छात्रा मधु कुमारी बुधवार को मध्याह्न भोजन खाने के बाद बीमार हो गई। दस्त होने के थोड़ी देर बाद तीनों छात्राएँ बेहोश हो गई। बता दें, विद्यालय में करीब पचासी बच्चों ने मध्याह्न भोजन किया, लेकिन तीन छात्राओं की स्थिति बिगड़ी। घटना की सूचना मिलने के बाद अभिभावकों ने विद्यालय से छात्राओं को लाकर गाँव के ही चिकित्सकों के यहाँ इलाज कराया। इसमें खुशबू एवं माही की स्थिति ठीक है, लेकिन मधु कुमारी की स्थिति गंभीर होता देख अभिभावकों ने उसे प्रखंड मुख्यालय के एक निजी क्लिनिक में भर्ती कराया। गुमला के कार्तिक उरांव कॉलेज में इंटरमीडिएट की पढ़ाई बंद होगी। कार्तिक उरांव कॉलेज गुमला में इंटर की पढ़ाई बंद हो सकती है। यह गुमला जिले के छात्रों के लिए बुरी खबर है। गुमला आदिवासी क्षेत्र है, गरीब जिला भी है। ऐसे में अगर इंटर की पढ़ाई बंद हुई तो हजारों छात्रों की भी पढ़ाई बंद हो जाएँगी, छात्रों का भविष्य भी बर्बाद हो जाएगा। बताया जा रहा है कि फंड के अभाव में कॉलेज प्रबंधन ने नए सत्र 2022-24 के लिए इंटरमीडिएट में नामांकन के लिए हाथ खड़े कर दिए हैं। कला, विज्ञान एवं वाणिज्य संकाय में नामांकन लेने को कॉलेज तैयार नहीं है। हेमंत सोरेन से पूछा, क्यों न आपकी सदस्यता रद्द कर दी जाए। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा अपने नाम पर पत्थर खनन लीज लेने के मामले में गुरुवार को भारत निर्वाचन आयोग में सुनवाई होगी। हेमंत आयोग के समक्ष वकील के जरिए अपना पक्ष रखेंगे। पिछली सुनवाई के दौरान भाजपा के अधिवक्ता ने आयोग के समक्ष दलील पेश की थी। समय के अभाव में हेमंत सोरेन के वकील एस के मेदिरता को पक्ष रखने के लिए 14 जुलाई का समय भारत निर्वाचन आयोग ने दिया है। पिछली सुनवाई के दौरान शिकायतकर्ता भाजपा की तरफ से अधिवक्ता मनिंदर सिंह ने पक्ष रखते हुए पूरा मामला विधानसभा की सदस्यता से अयोग्यता का बताया था। इस पर हेमंत सोरेन के अधिवक्ता ने कहा है कि भाजपा की ओर से दो घंटे तक दलील दी गई, उन्हें भी पक्ष रखने के लिए दो से अढ़ाई घंटे तक समय दिया जाए। ऊर्जा विकास निगम ने चौवालीस सौ घरों में एक साथ की छापेमारी, दो करोड़ का जुर्माना। ऊर्जा विकास निगम ने बिजली चोरी की शिकायतों पर मंगलवार को राज्यव्यापी अभियान चलाया। इस दौरान तैंतालीस सौ तिरासी स्थानों पर राज्यव्यापी छापेमारी की। इसमें से ग्यारह सौ उनचालीस परिसरों में बिजली चोरी पकड़ी गई। इसमें कुल एक सौ संतानवे पॉइंट दो चार लाख का जुर्माना लगाया गया। छापेमारी के दौरान रांची में उनसठ, गुमला में इक्कीस, जमशेदपुर में अंठानवे, चाईबासा में एक सौ बीस, धनबाद में उनहत्तर, चास में इक्यानवे, डाल्टनगंज में एक सौ अड़सठ, गढ़वा में अड़तीस, dumka में बयालीस, साहिबगंज में छियालीस, गिरिडीह में तिरसठ, देवघर में छियानवे, हजारीबाग एक सौ सत्ताईस, रामगढ़ में सत्तर और कोडरमा में इकतीस स्थानों में बिजली चोरी पकड़ी गई। Jharkhand में 18 प्लस के 1.72 करोड़ नागरिकों को मुफ्त बूस्टर डोज। Jharkhand में 18 वर्ष से अधिक आयु के 1.72 करोड़ नागरिकों को भी मुफ्त बूस्टर डोज का टीका लगेगा। पहली एवं दूसरी डोज की तरह उन्हें सरकारी टीका केंद्र पर यह टीका मुफ्त लगेगा। राज्य में 18 से अधिक आयु के नागरिकों की अनुमानित आबादी दो करोड़ दस लाख छियालीस हज़ार तिरासी है। इनमें health care workers, frontline workers तथा साठ वर्ष से अधिक आयु के बुजुर्ग भी शामिल हैं, जिनकी अनुमानित संख्या अड़तीस लाख अट्ठाईस हज़ार दो सौ उनचास है। इन्हें पहले से ही मुफ्त बूस्टर डोज लगाने का लक्ष्य रखा गया है। इस तरह शेष एक करोड़ बहत्तर लाख सत्रह हज़ार सात सौ चौंतीस नागरिकों को भी अब मुफ्त बूस्टर डोज लगाई जाएगी। यशवंत सिन्हा सोलह को आएँगे Jharkhand. राष्ट्रपति चुनाव में सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के रुख से सहयोगी कांग्रेस पार्टी असहज महसूस कर रही है। इसकी बड़ी वजह चुनाव में झामुमो द्वारा अभी तक आधिकारिक घोषणा से परहेज किया जाना है। मोर्चा का समर्थन की प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू को मिलने के संकेत हैं। द्रौपदी मुर्मू ने अपने दौरे के क्रम में झामुमो अध्यक्ष शिबू सोरेन और कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन से मुलाकात कर समर्थन मांगा है। आदिवासी केंद्रित राजनीति के कारण झामुमो की मजबूरी है कि वह द्रौपदी मुर्मू के समर्थन में अपने विधायकों और सांसदों का मतदान कराए। हालाँकि कांग्रेस संघ सरकार चलाने के कारण मोर्चा खुलकर सामने आने से परहेज कर रहा है। Jharkhand में आठ आईपीएस का तबादला, रांची के एसएसपी किशोर कौशल बने। सरकार ने राज्य के आठ आईपीएस अधिकारियों का तबादला कर दिया है। रांची के एसपी सिटी रह चुके 2012 बैच के अधिकारी किशोर कौशल को रांची का सीनियर एसपी बनाया गया है। वे वर्तमान में जेएपीटीसी पदमा से एसपी बने थे। उनके पास एसपी, एसीबी व एसपी Jharkhand पुलिस अकादमी हजारीबाग का भी अतिरिक्त प्रभार था। रांची के एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा को वेटिंग फॉर पोस्टिंग में रखा गया है। Jharkhand के जेलों में मोबाइल की घंटी रोकने को नई तकनीक। Jharkhand की जेलों में सभी प्रकार के मोबाइल नेटवर्क को बंद करने के लिए अब जैमर के विकल्प पर भी विचार किया जा रहा है। यह विकल्प है तकनीक tower of the harmonium call blocking system, जिसका दिल्ली के तिहाड़ व मंडोरी जेल में सफल परीक्षण हो चुका है। बता दें, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों को इस विकल्प पर विचार करने के लिए कहा है। केंद्रीय गृह मंत्रालय के इस सुझाव पर Jharkhand सरकार गंभीर है। राज्य में सबसे पहले रामगढ़ जेल में इसका परीक्षण किया जाएगा। अगर यह सफल रहा तो अन्य सभी जेलों में भी इसे स्थापित करने का निर्णय लिया जाएगा। इस विकल्प को पारंपरिक जैमर की तुलना में बेहद सस्ता व ज़्यादा प्रभावी बताया जा रहा है। श्रावणी मेले में डॉक्टरों की प्रतिनियुक्ति से टला झासा चुनाव। सरकारी चिकित्सकों की संस्था Jharkhand health service association झासा ने 7 अगस्त को होने वाले चुनाव को फिलहाल स्थगित कर दिया है। 13 जुलाई से 21 अगस्त तक श्रावणी मेले का आयोजन देवघर और dumka में किया गया है। मेले के दौरान वोटरों और मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी भी प्रतिनियुक्त किए गए हैं। कई डॉक्टरों की प्रतिनियुक्ति देवघर और बासुकीनाथ dumka में है। झासा चुनाव के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी रांची सदर अस्पताल में पदस्थापित डॉक्टर लाल मांझी को भी श्रावणी मेले में प्रतिनियुक्त किया गया है। हरा राशन कार्डधारी के लिए 16 से 30 तक विशेष कैंप। पूर्वी सिंहभूम में छह माह से अधिक समय से राशन नहीं लेने वालों चालीस हजार राशन कार्डधारी में नब्बे फीसदी ग्रीन राशन कार्डधारी हैं। मालूम हो कि Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत अधिकतर प्रवासी मजदूरों और गरीब लोगों का कोरोना काल में ग्रीन राशन कार्ड बना था। पलायन, मृत्यु, अयोग्य स्थानांतरण होने से वे राशन का उठाव नहीं कर रहे हैं, ऐसी आशंका है। बता दें, छह माह से अधिक समय से राशन नहीं लेने वाले लाभुकों के लिए 16 से लेकर 30 जुलाई तक जिले के सभी 231 पंचायतों में विशेष कैंप लगेगा। 10 से अधिक सदस्य वाले राशन कार्ड का सत्यापन, राशन कार्ड में मोबाइल नंबर, आधार नंबर, बैंक खाता, ऑनलाइन आवेदन आदि काम किए जाएंगे। इस पर डीसी विजया जाधव ने एक आदेश भी जारी किया है। धनबाद में मनरेगा का ऑनलाइन मास्टर रोल जनरेशन शुरू। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के तहत लक्ष्य के अनुसार काम कराने में धनबाद जिला तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। अब यहां पर मनरेगा के तहत हो रहे कार्यों की ऑनलाइन मॉनिटरिंग भी शत प्रतिशत हो रही है। नेशनल मोबाइल मॉनिटरिंग सिस्टम के जरिए वरीय अधिकारी हर योजना पर नजर रख रहे हैं। साथ ही मनरेगा के तहत काम करने वाले मजदूरों का ऑनलाइन मास्टर रोल बनाने का भी काम शुरू हुआ है।
गुमला में खुलेगा मेडिकल कॉलेज। मेडिकल की पढ़ाई में रुचि रखने वाले अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है। बता दें, मेडिकल की पढ़ाई करने वाले अभ्यर्थियों को मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए गुमला से बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अब गुमला में भी मेडिकल कॉलेज खुलने वाला है। मेडिकल कॉलेज खोलने की प्रक्रिया चल रही है और जिला मुख्यालय के पूर्वी क्षेत्र के कसीरा गांव में मेडिकल कॉलेज के लिए 18 से 20 एकड़ जमीन भी चिन्हित कर लिया गया है। बोकारो में मनरेगा मजदूरों के तीन लाख दो हज़ार एक सौ इकसठ खाते में से दो लाख संतावन हज़ार दो सौ नवासी फ्रीज। राज्य में सौ दिन की काम की गारंटी और उसके बदले न्यूनतम मजदूरी देने की गारंटी वाले मनरेगा में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। बता दें, मनरेगा की रिपोर्ट ही ऐसा कह रही है। रोजगार और न्यूनतम मजदूरी की उम्मीद तक की जा सकती है जब योजनाएं क्रियान्वित हो रही हो, लेकिन मनरेगा की बोकारो जिले की रिपोर्ट बताती है कि इस वित्तीय वर्ष में महज जीरो पॉइंट दो फीसदी ही काम हुआ है, जबकि बोकारो जिले में मनरेगा मजदूरों के तीन लाख दो हज़ार एक सौ इकसठ खाते हैं। इसमें से लगभग अढ़ाई लाख खातों को फ्रीज कर दिया गया है। धनबाद में निर्माणाधीन अंडरपास में मिट्टी ढहने से चार की मौत। प्रधान खाट सिंदरी रेलखंड पर छाता कुल्ही के पास निर्माणाधीन अंडरपास में मिट्टी का ढेर ढहने से चार लोगों की मौत हो गई। घटना के बारे में बताया गया कि छाता कुल्ही निवासी मजदूर छुटन चंद्र महतो वहीं कार्य कर रहा था। रेल लाइन के नीचे जेसीबी से मलबा हटाने का काम चल रहा था। पांच मजदूर निर्माणाधीन अंडरपास के नीचे काम कर रहे थे। इसी बीच रखितपुर की ओर से धनबाद की तरफ जा रही एक मालगाड़ी वहां से गुजरी। मालगाड़ी के गुजरने से कंपन हुआ और मिट्टी का ढेर ढह गया। जमशेदपुर में अवैध गैस रिफिलिंग कारोबार का खुलासा। पूर्वी सिंहभूम जिला के धालभूम एसडीओ संदीप कुमार मीना के नेतृत्व में जिला प्रशासन की टीम ने जमशेदपुर के बारीडीह स्थित शांति नगर बस्ती में छापेमारी कर घरेलू एवं व्यावसायिक उपयोग के एक सौ उनसठ सिलेंडर जब्त किया गया। अवैध भंडारण एवं रिफिलिंग को लेकर मिली गुप्त सूचना पर यह कार्रवाई की गई है। Jharkhand में कोरोना के 703 एक्टिव केस, नई गाइडलाइन जारी। Jharkhand में कोरोना ने रफ्तार पकड़ ली है। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के मुताबिक राज्य में एक्टिव केस की संख्या 703 हो गई है। मंगलवार को राज्य में पॉजिटिव केस की संख्या एक सौ बासठ थी। वहीं राजधानी रांची में सबसे ज्यादा अंठावन नए केस सामने आए थे। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें Jharkhandi news फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूले।